पंजाब सरकार को NGT ने की फटकार लगाया 2,000 करोर रुपे का जूर्माना National Green Tribunal ने पंजाब सरकार पर 2,000 करोर रुपे का जूर्माना लगाया है ये जूर्माना पर्यावरन को नुकसान पहुंचाने वाले ठोस और सोलिड वेस मैनेजमेंट ना करने के लिए लगाया गया है NGT अध्यक्ष नाइमूर्ती अधर्श कुमार गोल के अध्यक्षता वाली पीट ने इस मामले में पंजाब सरकार को फटकार भी लगाया है से पहले भी NGT ने पंजाब सरकार पर 50 करोड का जूर्माना लगाया था यह जूर्माना भी पर्यावरन के साथ खिलवार करने को लेकर लगाया गया था